Gypsum की false ceiling करवाऊं या पीओपी की false ceiling कराऊं, हमेशा दिमाग में ये क्वेश्चन आता ही होता होगा जब आप false ceiling के बारे में सोचते होंगे। तो आज मैं आपका डाउट क्लियर करूंगा कि दोनों में से सही कौन सी है, कि जिप्सम की false ceiling करवाओ या पीओपी की false ceiling कराओ, किसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा है, कौन सी सस्ती है, कौन सा ब्रांड अच्छा है इंडिया में, किसकी लाइफ ज़्यादा है, और भी बेसिक टिप्स दूंगा कि कौन सी आपको करवानी चाहिए। काफ़ी अच्छी वीडियो होने वाली है, दोनों का कंपैरिजन करने वाला हूँ, जिप्सम की false ceiling और पीओपी की false ceiling. काफ़ी डिमांडेबल है आजकल, सीलिंग तो हर लोग करवा रहे हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि जिप्सम की करवाएं लाइफ ज़्यादा होगी या पीओपी की करवाएं उसकी ज़्यादा लाइफ होगी। दोनों का कंपैरिजन बताने वाला हूं मैं, थ्योरेटिकल वे से आपको बताता हूं। आइडिया लग तो गया होगा कि सीलिंग की कैसे जाती है। जैसे सामने आप देख रहे हो, पहले फ्रेम लगाया जाता है, उसके ऊपर जाली या पीओपी की जाती है। मैं सब बताता हूं आपको थ्योरेटिकल वे से। चलो स्टार्ट करते हैं, उससे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो दोनों का मैं बताने वाला हूं अभी। पहले जिप्सम की हम बात करें, देखो दोनों में होता क्या है, ये हमारी स्लैब आ गई, हमें स्लैब मिल जाती है। अगर मैं दोनों को बनाऊं, ये स्लैब आ गई हमारी। तो स्लैब के नीचे हम जैसे बनाते हैं डिजाइन, ये एक फुट तक होता है। अगर जिप्सम की बात करें तो उसमें हम क्या लेते हैं, अगर हम हमारा स्लैब रफ है, गंदी है, तो उसमें हम बेसिकली जिप्सम की करते हैं। मतलब उसमें क्या होगा, कोई फुट एक नीचे आके एक शीट्स लगाई जाती हैं, जिप्सम के बोर्ड आते हैं, उनको यहां लगाया जाता है। पहले फ्रेम फिक्स किया जाता है, फिर उसका बोर्ड लगाया जाता है। इनके बोर्ड आते हैं, काफी साइज होते हैं उनके, अपना चार फुट बाई छह फुट के भी होते हैं, काफी साइज होते हैं। और पीओपी में क्या जी किया जाता है, सीधा फ्रेम लगाया जाता है, जो एंगल्स आपने देखे उनमें जाली लगाई जाती है, जो चिकन मैक्स हम जिसे बोलते हैं, फिर उसके ऊपर पीओपी कर दी जाती है। और इसमें दोनों में डिफरेंस क्या है, इसका जो शेप होती है वो या तो आपका रेक्टेंगल रहेगी, स्क्वायर रहेगी, मतलब सर्कुलर वगैरह नहीं हो। इसमें जो भी शेप हो आप सर्कुलर दे सकते हो, डिजाइन बना सकते हो, ऐसे डिजाइन दे सकते हो या कोई भी डिजाइन दे सकते हो। लेकिन इसमें क्या है, आपका रेक्टेंगल यहाँ वही रहेगा। और इसमें एक ड्रॉबैक क्या है, इस दोनों में जॉइंट प्रॉपर से नहीं होता, मतलब एक टेप लगा के तो जॉइंट किया जाता है, लेकिन फ्यूचर में वो जॉइंट दिखने लग पड़ता है। लेकिन इसमें जो जॉइंट किया जाता है वो बेस्ट प्रॉपर तरीके से किया जाता है, क्योंकि वो पीओपी का ही गोल होता है। इसमें वाटर यूज होता है, इसमें हमारा वाटर यूज नहीं होता है। तो इसको गोल बना के जिस भी शेप में डालना हो हम इसे डाल सकते हैं। ये क्लियर हो गया, एक चीज आपको क्लियर हो गई होगी। रेट भी मैं इसका बताने वाला हूं कि कौन सा रेट सबसे सस्ता पड़ता है, और ब्रांड भी मैं आपको आगे बताऊंगा। अभी हम लाइफ की बात करें तो इसकी अप्रोक्स लाइफ देखी जाती है पांच से दस साल।
ये आपने मोस्टली बात पता कहाँ देखी होगी, जो ऑफिस होते हैं, गवर्नमेंट ऑफिस होते हैं या प्राइवेट ऑफिस हैं, तो ऊपर जो false ceiling की जाती है, मतलब एक टेम्पररी बेसिस पे अगर false ceiling करनी हो, जो भी आ, मतलब ऑफिस बनते हैं कि उनको रखना है दो तीन साल या पांच साल, उधर हमेशा जिप्सम की false ceiling की जाती है। इसमें बोर्ड लगा दिया जाता है, बस उसको चिपका दिया जाता है, बाकी बस खत्म। लेकिन ये इसकी लाइफ जो रहती है, इसकी लाइफ रहती है आपकी दस से पंद्रह साल पीओपी की रहती है, प्लास्टर ऑफ प्लास्टर ऑफ पेरिस की। अगर वहां डैम्पनेस आई, मतलब सीलन आई, फिर रिस्क हो जाता है, फिर वो गिरने का चांसेस रहता है। लेकिन अगर रिस्क नहीं होगा ना इसमें क्रैक आएगा ना कुछ इसमें दिखेगा। आपके पांच से दस से पंद्रह साल मिनिमम निकलते ही निकल जाते हैं अगर आप पीओपी की करवाते हो। क्लियर? ये दो चीजें क्लियर होगी। अभी बढ़ते हैं हम इसके रेट के बारे में कि पर स्क्वायर फीट रेट क्या है। देखो ये डिपेंड होता है मटेरियल पे कि कैसा मटेरियल यूज हो रहा है, लेकिन मोस्टली क्या रेट चल रहे हैं, फिर मैं ब्रांड भी बताता हूँ। अच्छा ब्रांड अगर आपको घर में यूज करवाना कौन सा है, मोस्टली रेट चल रहे हैं साठ रुपए से एक सौ दस रुपया पर स्क्वायर फीट के हिसाब से इसका रेट चल रहा है। इसका जिप्सम का, जिप्सम वाली का कितना है, साठ से एक सौ दस रुपए पर स्क्वायर फीट। अभी हम बात करें इसकी पीओपी की, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रेट क्या चल रहा है, ये हर सिटी में अलग अलग है, लेकिन नब्बे रुपए में आपको स्टार्ट मिल जाएगा। मतलब साठ रुपए में मिल जाते हैं, लेकिन नब्बे में अच्छे ब्रांड की अगर यूज करता है कोई तो एक सौ चालीस रुपए पर स्क्वायर फीट में मिल जाएगा। जो आपने स्टार्टिंग में वीडियो में देखी वो नब्बे रुपए स्क्वायर फीट ही है, जो पहले स्टार्टिंग आपने वीडियो में देखी। और ये दोनों का क्लियर हो गया। अभी हम बात करते हैं इनके ब्रांड की कि कौन सा अच्छा ब्रांड है। अगर जिप्सम की मैं बात करूं, फिर मैं इनका दोनों का अच्छा एक आपको पूरा निचोड़ निकालने वाला हूं, मिसलेनियस बताने वाला हूं कि क्या करना है आपको। इसके काफी ब्रांड्स आते हैं, इंडियन इंडिया जिप्सम भी आता है, एक, एक बोर्ड होगा इंडियन जिप्सम का। अगर आपको लगाना है India gypsum, India gypsum sorry, तो ये बेस्ट बोर्ड है जो अच्छी क्वालिटी का हम जिसे बोल सकते हैं वो है इंडिया जिप्सम। फिर लफाज का भी आता है, फिर हमारा बोराट का आता है, काफी कंपनीज है, लेकिन जो अच्छी कंपनी है वो है इंडिया जिप्सम। हमेशा अगर आप किसी को रिकमेंड भी करोगे कि कौन सा आपको जिप्सम अगर सीलिंग, false ceiling करवानी है तो हमेशा इंडियन जिप्सम करवाना है। अभी बात करते हैं हम इसके, इसके तो काफी ज्यादा ब्रांड आते हैं जो अच्छे हैं, जेके लक्ष्मी, जेके श्री, और भी काफी ज्यादा ब्रांड आते हैं जो पीओपी बनाते हैं, लेकिन ये डुप्लीकेट ब्रांड भी आते हैं, उनसे आपको बच के रहना है। उसमें क्या होगा, बाद में वो क्रैक्स क्रिएट करते हैं, एक दो महीने बाद क्रैक्स दिखने लग पड़ेगा। हमेशा आपको जब भी पीओपी करवानी है, पीओपी जो रहेगी वो जेके लक्ष्मी या जेके श्री की, और जो इंडियन जिप्सम की, अगर जिप्सम की आपको false ceiling करवानी है तो इंडियन जिप्सम की आपको करवानी है। आपको रेट भी पता चल गया, ये पता चल गया। अभी हम बात करते हैं कि आपको बेस्ट कौन सी रहेगी। देखो अगर आपने सोचा अपने घर में करवानी है तो पीओपी करवाओ, क्योंकि उसकी मिनिमम लाइफ है दस से पंद्रह साल रहती रहती है।
और वो दिखने में भी अच्छी है, अच्छे मतलब उसकी लाइट्स जब लगती हैं वो भी अच्छी दिखती हैं, और किसी भी शेप में आप उसको बना सकते हो। जैसे आपने स्टार्टिंग में देखा सर्कुलर थी, ट्रायंगल थी, सब उस जो भी शेप देनी है आप दे सकते हो। लेकिन अगर आपको ऑफिस वगैरह में करवानी है, छोटे टाइम के लिए करवानी है, तो आप जिप्सम के साथ जा सकते हो। ये सिर्फ रेक्टेंगल रहेगी। इसमें होता क्या है, देखो बाई चांस के कभी कभी क्या होता है, ये स्लैब बनी, नीचे बीम दिखते हैं, तो इनको छुपाने के लिए भी कॉलेजेस, हॉस्पिटल्स, बिल्डिंग्स में जिप्सम की ही false ceiling की जाती है। लेकिन हम घर में फ्लैट बीम देते हैं और नीचे हमें खूबसूरत भी नीचे दिखना चाहिए, तो इसीलिए हम हमेशा क्या करते हैं, पीओपी की false ceiling प्रोवाइड करते हैं। एक आपको पूरा आइडिया लग गया होगा दोनों में, जिप्सम और पीओपी में कौन सा बेस्ट है। अगर मैं प्रेफर करूंगा तो पीओपी करवाओ अपने घर में, क्योंकि इसका रेट हमारा कितना था, 90 से 140 रुपए पर स्क्वायर फीट हमारा रेट है इसका, और जो ब्रांड है वो ये है। और भी काफी चीजें होती हैं जो आपको अच्छा दे सकते हैं। बस आपका क्या होना चाहिए, वहां एक तो एरिया में डैम्पनेस नहीं होनी चाहिए, मतलब सीलन नहीं आनी चाहिए स्लैब से। दूसरी चीज, जब आप उसमें करवा रहे हो तो हमेशा सुपरविजन रखनी है कि जो चिकन मैश यूज की जा रही है, जो ऊपर आपने वो देखी उसकी जो कॉइल सी रहती है, चैनल्स रहते हैं, वो चैनल अच्छी कंपनी के होने चाहिए। इसका भी मैं रेट एनालिसिस लेके आऊंगा। अगर आप चाहते हो कि एक वीडियो मैं बनाऊं जिसमें रेट एनालिसिस हो, मैं जिप्सम का भी बनाऊंगा कि दोनों में अगर पूरा रेट एनालिसिस हमें करना हो कितना खर्चा आएगा, पीओपी का भी मैं लाने वाला हूं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। और यही टॉपिक आपको हमारी वेबसाइट पे भी मिल जाएंगे, civil site visit dot com पे, जहां पे जॉब के लिंक रहेंगे, I S code रहेंगे, स्पेसिफिकेशन रहेंगी, काफी चीजें आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगी। आप जाके विजिट करो, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा। बाकी आप हमारे साथ जुड़ सकते हो, व्हाट्सएप ग्रुप है, Telegram Group है, Instagram है, फेसबुक है, कहीं भी आप जुड़ सकते हो। कोई भी आपको परेशानी रहती है, कोई भी क्वेश्चन आपको पूछना रहता है, आप सिर्फ कमेंट करो, मैं आप उसका रिप्लाई जरूर।